मेरा सवाल है कि क्या हमें शाकाहार, शराब न पीना और ब्रह्मचर्य जैसे गुणों को अपनाना चाहिए? ताकि हम अपने शरीर को स्वस्त कर सकें, ताकि ये 21 मिनिट की क्रिया ज्यादा असरदार हो? देखिए, मैं हमेशा से यही कहता रहा हूँ, खाना खाने में नैतिकता कहां से आ गई? भोजन शरीर के लिए है, हमें वही खाना चाहिए जो इस शरीर के लिए ठीक हो, लेकिन अभी आप भोजन को एक आदत बनाने की बात कर रहे हैं, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अच्छी आदत और बुरी आदत जैसी कोई चीज नहीं होती, आदत का मतलब है कि आप इंसान होने की सुंदर्ता यही है कि हम हर चीज जागरूकता के साथ कर सकते हैं, हम बिना सोचे समझे खा सकते हैं या हम जागरूकता के साथ खा सकते हैं, हम अंजाने में सांस ले सकते हैं या हम जागरूकता के साथ सांस ले सकते हैं, हर चीज जो हम कर सकते हैं, हम उसे जा जाता है या ना बस इतना ही तो हम आदते बनाने की कोशिश क्यों कर रहे हैं जैसे कि यह कोई अच्छी चीज है आदत का मतलब है तय चीजें जहां आपको सोचना नहीं पड़ता आप सुबा उठी और यह आपके साथ हो जाता है नहीं अपने जीवन को आटोमाटिक बनाने क कोशिश मत कीजे यह efficiency नहीं है यह machine जैसी efficiency है इससे उमीद की जाती है कि यह बुद्धिमानी से और जग्रूकता के साथ काम करे कोई भी इससे machine की तरह काम करने की उमीद नहीं कर रहा तो जहां तक भोजन की बात है भोजन शरीर के लिए उप्योक्त होना चाहिए यह शरीर लेकिन इन हजार सालों में हुए हमलों से दूसरी तरह के फूट कल्चर्स भी आ गए हैं और आज पीजा या पास्ता राष्टरी भोजन बन गया है मुझे पता नहीं कि इनमें से कौन सा है दोनों में होड लगी थी तो हम भोजन के बारे में अपनी समझ खो रहे हैं अगर आप खाना खाते हैं और आपका शरीर बहुत फूर्तीला और जीवनत महसूस करता है तो उसका मतलब है कि अच्छा खाना है अगर आप कोई चीज खाते हैं और शरीर सुस्त महसूस करता है तो इसका मतलब है कि ये इससे पसंद नहीं है इसे इसके साथ परिशानी हो रही है तो बसे साधार पर भोजन चुनिए ये सबसे आसान तरीका है